सो, दोस्तों इस video पे हम लोग बात करेंगे S E A games men's T twenty का जो थर्ड मैच है उनके बारे में। दोस्तों ये मैच होने वाला है Philippines vs Singapore के बीच में। काफी इंटरेस्टिंग मैच है क्योंकि सिंगापुर के जो टीम है ना वो यहाँ पे बहुत बड़े स्क्वाड के साथ आया है और जहाँ पे Philippines की बात करें तो यह फुल न्यू स्क्वाड है। तो चलिए हम बात करेंगे डिटेल में बात करने वाले पूरा हर एक प्लेयर्स के बारे में और साथ में दोस्तों प्रेडिक्शन भी देने वाले हैं कि कौन सा टीम जीतेंगे। तो चलिए देखते हैं। अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट करें तो हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि टेलीग्राम चैनल के ऊपर आपको Final Team प्रोवाइड की जाती है। मैं आपको पहले बता दूं कि ये जो गेम है ना, एक्चुअली टाइमिंग का थोड़ा सा प्रॉब्लम है। ये जो गेम है अभी जो है dream11 के ऊपर दोपहर का गेम दिखा रहा है, लेकिन अब पहले का जो भी मैचेस रहा है ना वो दोपहर का दिखा तो रहा था बट मॉर्निंग में स्टार्ट हो गया था। सो टाइमिंग का थोड़ा सा इशू है। I hope जब dream11 ने फिर से ये मैच को आ, मतलब दिया हुआ है तो कहीं ना कहीं टाइमिंग सही रहेंगे, दोपहर के टाइम होंगे। तो चलिए हम देखते हैं, पूरा video देखना क्योंकि काफ़ी इंटरेस्टिंग मैच होने वाला है और आप पूरा video देखने के बाद ही इन्वेस्टमेंट करना, क्योंकि ऐसे मैचेस में ना आपको video देखना बहुत ज़रूरी है। पहले हम बात करेंगे Philippines की, और ये थोड़ा सा वीक है, मतलब हंड्रेड परसेंट ये जो टीम है ना वो हार जाएंगे। यहाँ पे कोई भी टीम के साथ सिंगापुर खेले वो, वो डेफिनेटली मैच जीतेंगे। सो सिंगापुर स्ट्रेंथ टीम है और यहाँ पे आपका जो कॉम्बिनेशन है ना एट थ्री एट थ्री या फिर नाइन टू का कॉम्बिनेशन बना के आप खेल सकते हो। अगर पहले सिंगापुर बैटिंग करते हैं उनकी एक अलग टीम बनेंगे, अगर पहले बॉलिंग करते हैं तो डेफिनेटली उनके लिए भी एक अलग टीम बनेंगे। अगर बॉलिंग कर रहे हैं तो सिंगापुर का हर एक बॉलर को आपको लेना है, और अगर बैटिंग कर रहे हैं तो डेफिनेटली आपको top order batsman plus lower order जितने भी मतलब आपको ऑलराउंडर मिल रहा है वो सारे प्लेयर्स को आपको ट्राई करनी पड़ेगी। तो चलिए हम देखेंगे दोस्तों, Philippines की बात करें तो डेनियल स्मिथ है जो कि इस टीम के लिए थोड़ा सा ठीक ठाक है, right arm medium fast bowler है, टॉप ऑर्डर में ओपनिंग करने करते हुए नजर आएंगे। नाइन मैच पे वन फोर्टी सिक्स स्कोर किया है और पांच विकेट्स इनको मिला है। हर मैच पे लगभग आपको बॉलिंग करते हुए दिखेंगे डैनियल स्मिथ। उनके अलावा दोस्तों हेनरी, हेनरी की बात करें सेवन मैच पे forty six run three wickets, right arm medium fast bowler है, कभी-कभी ओपनिंग कर लेते हैं। एक्चुअली Philippines के लिए ना आपको ओपनिंग प्रेडिक्ट करना बहुत मुश्किल है। डैनियल तो एक ओपनिंग करेंगे, पक्का ओपनिंग करेंगे, क्योंकि उनके साथ जो ओपनर है हो सकता है कोई न्यू प्लेयर आ जाए। उनके अलावा ये भी हो सकता है कि जो हेनरी लास्ट मैच पे इन्होंने ओपनिंग करी है टीम के लिए, तो मोस्ट प्रोबेबली हेनरी को ओपनिंग पे देख सकते हैं। सेवन मैच पे 46 रन, तो बैट, बैटिंग पे ज़्यादा कुछ करी नहीं है, but definitely as a allrounder देखा जाए तो आप ट्राई कर सकते हो अपने टीम के लिए। दो या तीन पिक करना है आपको, ज़्यादा पिक नहीं करना है Philippines से। उनके अलावा दोस्तों यहाँ पे जॉर्डन पांच मैच पे 48 स्कोर किया है, नॉर्मली चार नंबर पे बैटिंग करते हैं, बट एक्चुअली इनके पास बैटिंग ऑर्डर क्या है ना, टॉप ऑर्डर बैट्समैन ज़्यादा है नहीं, तो उस स्थिति में मुझे लगता है कि फर्स्ट डाउन सेकंड डाउन पे बैटिंग करते हुए नजर आएंगे।
उनके अलावा दोस्तों यहाँ पे श्रोणा जो कि एक मैच खेले, छह रन बनाए इन्होंने, टी ट्वेंटी का एक ही मैच अभी तक खेले हैं। उनके अलावा दोस्तों हैदर है, हैदर की बात करें तो चार मैच में पच्चीस रन एक विकेट, एक मैच पे ओपनिंग करी है, चार में से एक मैच पे हैदर ने ओपनिंग करी है। चीजों को याद रखिएगा क्योंकि हो सकता है कि डैनियल के साथ हैदर ओपनिंग करे और हेनरी उस स्थिति में आपको मिडिल ऑर्डर पे बैटिंग करते हुए नजर आएंगे। हालांकि हैदर को पिक करने की जरूरत नहीं है, एक मैच पे ही बॉलिंग करी है चार में से। उनके अलावा दोस्तों इनका विकेट कीपर बैट्समैन है ग्रांट रोज जो कि सात मैच खेले थर्टी सेवन रन, यानी आपकी एवरेज देखा जाए तो बहुत ही कम एवरेज है इनकी। उनके अलावा दोस्तों जोनाथन हिल है जो कि टीम का पहले कैप्टन हुआ करते थे। अगर हम 2019 की बात करें तो जोनाथन इस टीम की कैप्टन थे, बट करंट टाइम पे डैनियल स्मिथ है। सो डेफिनेटली जोनाथन को हम अपने रोटेशन पिक में ट्राई कर सकते हैं। हालांकि पिक तो अपने को मतलब अगर आप नॉर्मल fantasy खेल रहे हो ना, जहां पे आपको सेवन फोर का कॉम्बिनेशन बनाना है, तो डेफिनेटली आंख बंद करो, Daniel Smith, Henry, Jonathan and Amarpreet, ये च-, ये जो चार है ना, मुझे लगता है कि बेस्ट ऑप्शन है। और अगर आप dream11 खेलते हो तो उस स्थिति में आपको तीन पिक करना है, डैनियल, हेनरी, जोनाथन या फिर डैनियल, हेनरी, अमरप्रीत, अमनप्रीत। सो कहीं ना कहीं दोस्तों बाकी सो-, जा-, सारे जो प्लेयर्स हैं ना, उनको आप अपने grand league के लिए डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो। रिचर्ड, रिचर्ड गॉडविन है, नाइन मैच पे अट्ठाईस रन, एक मैच पे बॉलिंग करी है, बट एक्चुअली क्या है ना कि बॉलिंग करने की पॉसिबिलिटीज कम रहेंगे। जिन की बात करें पांच मैच पे थर्टी सिक्स रन, एक विकेट, राइट आर्म मीडियम पर बॉलिंग करते हैं। और यहाँ पे दोस्तों गॉडविन एंड जोनाथन हिल ये दोनों पार्ट टाइम बॉलिंग करते हैं, ठीक है। उनके अलावा हम नीचे चलेंगे दोस्तों, यहाँ पे अ, अमनप्रीत सिंह है जो कि क्लब लेवल पे काफ़ी अच्छे खेले, अंडर नाइनटीन की जो है अ, स्कूल लेवल का मैचेस खेले ज़्यादातर, सिक्सटी सेवन मैच खेले, one thousand one hundred fifty six score किया है, फिफ्टी थ्री विकेट्स इनको मिला है। एक्चुअली ये जो है ना बहुत ही लोअर लेवल का क्लब जो है रहता है ना, एक्चुअली मतलब स्कूल लेवल का जो क्लब्स रहता है वहाँ पे खेले हैं। सो डेफिनेटली टीम पे ज़्यादा स्ट्रेंथ है नहीं, तो एक ऑलराउंडर मिल जाएंगे, अमनप्रीत को हम अपनी टीम के लिए ट्राई कर सकते हैं। उनके अलावा दोस्तों यहाँ पे कैपलर और रॉबर्ट, नील स्मिथ, इन सारे प्लेयर्स जो है ना न्यू है, तो डेफिनेटली स्टैट्स हमें मिली नहीं है। अगर खेलते हैं तो हम अपने, अ, टेलीग्राम पे आपको प्रोवाइड करने की पूरी कोशिश करेंगे। सो आप अपनी grand league के लिए फॉर रोटेशन जो पांच प्लेयर का स्टैट्स नहीं मिली है उनको आप ट्राई कर लेना, बट एक्चुअली अगर आपको सिंगल खेलना है, सेफ गेम खेलना है, सो ये पांच को आपको छोड़ देना चाहिए। जहां पे आप नीचे देख सकते हो दो रो पे आपको ये मिल जाएंगे पांच प्लेयर के नेम। चलिए हम दोस्तों देखेंगे सिंगापुर के लिए। पहली बात बता दूं कि सिंगापुर के लिए जो स्क्वाड है ना, मुझे लगता है कि पूरा साल में जो उनकी सैलरीड पर्सन है सारे स्क्वाड में रखा गया है। हालांकि इतने सारे प्लेयर्स तो होते नहीं है। नॉर्मली एक्चुअली क्या है ना कि इनके स्क्वाड में लगभग छब्बीस या सत्ताईस प्लेयर कुछ है और इनमें से कुछ ग्यारह प्लेयर खेलेंगे। तो आप एक चीज़ मतलब कह सकते हो कि भाई इतने सारे प्लेयर को तो एक साथ चांस नहीं मिलेंगे डेफिनेटली। सो dream11 हो या चाहे कहीं पे भी मैंने सर्च करी ना तो यही स्क्वाड देखने को मिला। सो डेफिनेटली फर्स्ट मैच के लिए हमें ज़रूरी ये है कि कौन सा प्लेयर खेलेंगे उनके ऊपर डिपेंड होना पड़ेगा। बट एक चीज़ आपको याद रखनी है कि कौन सा बैटिंग ऑर्डर में क्या कहाँ पे बैटिंग करते हैं, जिस चीज़ के लिए हमें डिस्कशन करना बहुत ज़रूरी है।
अरित्रा दत्ता टीम के लिए पहले कैप्टन हुआ करता था, बहुत अच्छे प्लेयर है और अभी भी बहुत ही बढ़िया प्लेयर है अरित्रा दत्ता। तेरह मैच पे 220 रन, बहुत अच्छे टॉप ऑर्डर बैट्समैन है। अब्दुल रहमान जो कि यहाँ पे सेवन मैच पे 144, ये भी ओपनिंग करते हैं टीम के लिए। उनके बाद दोस्तों यहाँ पे अमृता कौल जो कि अमृता कौल जो कि चार मैच खेले 69 रन और चारों मैच पे ओपनिंग करते हुए नजर आया है। एक्चुअली क्या होता है ना कि ये सारे प्लेयर ना एक साथ तो नहीं खेलते, बट एक्चुअली इनका स्क्वाड बहुत लंबा है। सो स्थिति में हो सकता है कि अरित्रा दत्ता या अब्दुल में से कोई ना खेले, उस स्थिति पे आपको अमृता कौल ये जो कि ओपनिंग करते हुए नजर आ जाएंगे। उनके अलावा दोस्तों सुरेंद्रन जो कि टीम के लिए ओपनिंग करते हैं, 33 मैच पे 756 स्कोर इन्होंने भी करी है। एक्चुअली काफ़ी एक्सपीरियंस्ड है और बहुत दिनों से खेल रहा है। सो सुरेंद्रन को ओपनिंग में देख सकते हो अगर ये खेलते हैं, और अरित्रा ओपनिंग करेंगे, अब्दुल ओपनिंग करते हैं। मतलब इनका जो टॉप चार बैट्समैन आप देख रहे हो ना, चारों का चारों टीम के लिए ओपनिंग करते थे। अभी डिपेंड करता है कि इनमें से कौन सा दो प्लेयर या तीन प्लेयर खेलेंगे, उस स्थिति में हम अपना बैटिंग ऑर्डर जो है कंफर्म कर सकते हैं। उनके अलावा दोस्तों Aman Desai middle order batting कर लेते हैं, सत्रह मैच पे 299 स्कोर किया है। ओपोनेंट का बॉलिंग लाइनअप उतना स्ट्रांग नहीं है, तो स्थिति में डेफिनेटली अच्छे स्कोर देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे अगर पहले सिंगापुर बैटिंग करते तो डेफिनेटली 150 प्लस स्कोर देखने को मिलेंगे, लेकिन अगर ओपोनेंट पहले बैटिंग करे ना Philippines, तो लगभग आपको साठ या सत्तर रन के अंदर सारे ऑल आउट होते हुए नजर आ जाएंगे। उनके अलावा दोस्तों मनप्रीत सिंह है जो कि 31 मैच पे 689 चार नंबर पे बैटिंग करते हैं, एक विकेट। रिसेंट टाइम पे जो वनडे मैचेस डोमेस्टिक में खेला गया है वहाँ पे सारे मैचेस पे बॉलिंग करी है, और अगर हम इंटरनेशनल टी ट्वेंटी की बात करें तो लास्ट दो मैच पे इन्होंने बॉलिंग करी है दोस्तों। तो हो सकता है कि as a part time bowler Manpreet Singh को as a middle order batsman भी हम देख सकते हैं। उनके अलावा दोस्तों रोहन रंगराजन जो कि टीम के लिए काफी सारे टाइम पे ओपनिंग करी है, फर्स्ट डाउन पे भी बैटिंग करी है। मोस्ट प्रोबेबल चांसेस डिपेंड करता है कि आपका टीम में कौन सा प्लेइंग इलेवन डेफिनेटली आउट होते हैं। अगर ज़्यादा ऑप्शंस रहता तो उस स्थिति में हो सकता है कि रंगराजन को फर्स्ट डाउन बैटिंग करते हुए नजर आए, या फिर अगर ओपनर ऑप्शन कम है तो वो ओपनिंग भी कर सकते हैं रोहन। <coughs> विनोद है, विनोद भास्करन 33 मैच पे 29 विकेट्स, बेझिझक कैप्टन ऑप्शन बन सकता है अगर टीम पहले बॉलिंग करे सिंगापुर का टीम, सो उस स्थिति में हम बना सकते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन। अमजाद महबूब बहुत अच्छे बॉलर है, सत्ताईस मैच पे 35 wickets, right arm medium fast bowling करते हैं। विनोद भास्करन जो कि अच्छे ऑफ ब्रेक बॉलर है। सो ये दोनों ऑप्शंस रहेंगे जो कि हम अपनी टीम पे कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए ट्राई करेंगे, ठीक है। अगर सिंगापुर पहले बैटिंग करे उस स्थिति में, अगर सेकंड बैटिंग करते हैं तो डेफिनेटली अरित्रा दत्ता जैसा top order power hitter batsman and definitely हम उन्हें भी ट्राई कर सकते हैं, वो भी एक अच्छे पिक हो सकता है अगर पहले बैटिंग करे सिंगापुर। दोस्तों हम बात करेंगे बाकी सारे जो प्लेयर्स हैं उनके बारे में। अभी दीक्षित है, सात मैच पे 46 रन, मिडिल ऑर्डर बैट्समैन है, पिक करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे दोस्तों रेजा गजनाबी 16 मैच पे 133 रन, टी ट्वेंटी इंटरनेशनल का ये स्टैट्स है दोस्तों। मैं बता दूं रेजा जो कि फर्स्ट डाउन बैटिंग कर लेते हैं नॉर्मली, बट एक्चुअली डिपेंड करता है, जैसे मैंने आपको पहले से कह रहा हूँ कि यहाँ पे बैटिंग ऑर्डर कहना मुश्किल है। तो उस स्थिति में आप अपना जो इन्वेस्टमेंट है उस स्थिति में ऐसे ही करना कि अगर टॉस हो जाए तो ही आपका जो रिजल्ट है ना बहुत अच्छे बन सकते हैं, अगर टॉस नहीं होता है वैसे सिचुएशन के लिए थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा प्रेडिक्ट करना।
आर्यन मोदी जो कि सात मैच पे 48 रन, इन्होंने भी इंटरनेशनल खेली है और मिडिल ऑर्डर बैटिंग कर लेते। सिद्धांत एक ही मैच के लिए दस रन बना है। <coughs> अनंत कृष्णा दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो चार बॉलर, अनंत कृष्णा बारह मैच पे सत्रह विकेट, बहुत अच्छे स्पिनर है, ऑलराउंडर है, थोड़ा बहुत बैटिंग कर लेते, अनंत कृष्णा बन सकता है कैप्टन ऑप्शन। आकाश रोपकपुरी सत्रह मैच पे तेरह विकेट्स, प्लेयर ठीक ठाक है, हम अपनी टीम के लिए पिक कर सकते हैं क्योंकि ओपोनेंट उतनी स्ट्रांग बैटिंग लाइनअप के साथ नहीं आ रहा है। नवीन परान बहुत अच्छे बैट्समैन है, पंद्रह मैच पे टू फिफ्टी सेवन स्कोर करी है, वो भी टी ट्वेंटी में। अगर हम वनडे की बात करें ना तो नवीन बहुत अच्छे परफॉर्मर है और पार्ट टाइम बॉलिंग करने की एबिलिटी भी रखते हैं। यहाँ पे दोस्तों अहन अचार जो कि पाँच मैच पे पाँच विकेट्स लिए, उत्सव रक्षित जो कि एक मैच पे thirty four run other T twenty में बनाया है। बाकी सारे बहुत सारे एक्चुअली इनका लंबा स्क्वाड है दोस्तों। यहाँ पे अगर कोई भी प्लेयर खेलते हैं ना तो कुछ प्लेयर को मैंने मार्क किया है, वो चीज़ को नजर रखिएगा। जैसे कि तिलिपन पाँच मैच पे 97 run, recently one day matches खेले हैं और स्क्वाड में नाम आई है तो डेफिनेटली एक अच्छे ऑलराउंडर बन सकता है। पाँच मैच पे 97 run, three wickets, middle order batsman है। आद्विता जो कि आठ मैच पे पंद्रह विकेट मिली है वनडे मैचेस पे, जो इनकी डोमेस्टिक में चल रहा था। <coughs> उनके अलावा दोस्तों विनीत मेहता है, चार मैच पे 58 स्कोर किया है, पाँच विकेट्स लिए। और कलीमुतु रमेश चार मैच पे छः विकेट। तो ये जो स्टैट्स है ना वो आपको उस स्थिति में काम आएगा जब आपका जो प्लेइंग इलेवन है वो आउट हो जाए, और डेफिनेटली आपको एक बार फिर से शायद विजिट करना हो। आ, लेकिन अभी के लिए मेरा सजेशन ये रहेगा कि आप हर एक प्लेयर को अच्छे से नोट कर लीजिए, दिमाग में फीड कर लीजिए, क्योंकि ये ना आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट मैच होने जा रहा है। चलिए दोस्तों देखेंगे एक टीम, ये आपको एक टीम प्रोवाइड किया जा रहा है जो कि सिंपल सी बात है कि ये इससे हमारा एट थ्री का कॉम्बिनेशन के साथ बनाया गया है। और यहाँ पे दोस्तों Final Team नहीं मानना है क्योंकि Final Team पे काफ़ी कुछ चेंजेस हो सकता है, उसीलिए टेलीग्राम चैनल पे आपको Final Team प्रोवाइड की जाएगी। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो पे। Thank you.